नमस्कार मैं हो ससी आये जर्गां की टॉप 25 फर्मों खबर जनते हैं सितमबर को जो गाइडलाइन जारी की गई थी ओ तीस नमबर तक जारी रहेगी बतादे की गृह मंत्राले ने बीते सितमबर को अनलग 5 की गाइडलाइन जारी की थी इसके तहट कई छूटे दी गई थी जिसमें स्कूल खोलने की जाज़त दी गई थी साथ सिनिमा घरों और थेट्रों पर लगी प्रवांदी भी आटार ली गई थी। बता दे कि 12 नवंबर 2020 तक जारखन के 10 जीलो, साहिव गंज, गोड़ा, देवघर, दुमका, कोडारमा, गिरीडी, पलामु, गड़वा, चात्रा और हाजारीबा के नकसल परभावी छेत्रों में मोबाइल चेक पोस्ट, लोंग रेंज पेट्रोलिंग और सोट रेंज पेट् की है, पलेस्मेंट ड्राइब के पहले दिन 6,000 से अधिक नोकरी तलासने वाले लोगों ने एप पर अपना राइश्टेशन कराया, बता दे किया अभी सेस, 20 दिवसे पलेस्मेंट ड्राइब, COVID-19 महामारी के प्रतिकूल आर्थिक प्रभावों को कम करने, और नोकरी की तल कर रहे, लोगों को एप के माध्यम से 48 घंटे के भितर उप्यूक्त रोजगार के अउसर उपलब्द कराने के लिए अउजित किया गया है, 20 दिनों तक चलने वाले इस रोजगार मेला की थी महाई, चलो काम की बात करे, राष्टिये परतिवाग खोज परिक्षा के लिए 13 तक करें आवेदान, राष्टिये परतिवाग खोज की परिक्षा की तिथी जारी कर दी गई है, 13 दिसंबर से परिक्षा होगी, आवेदक 13 नौंबर तक आवेदान कर सकते हैं, दसवी में अधयन रत छात्र आपना ओनलाइन आवेदान कर सकते हैं, 5 दिसंबर को जैक के वे परतिट्यूट के 100 प्रस्ण पुछे जाएंगे, परतेक प्रस्णों को एक जवाब के लिए एक अंक होगे, सफल विद्यार्थियों में से काक्षा एगारवी और बरावी विद्यार्थियों को परतेक मा 1250 रुपे दिये जाएंगे, ओनलाइन वा फिजिकल कोट के निना स आटवोकेट शामत, जाखन हाय कोट ने कुरोना संकट के बीच ओनलाइन और फिजिकल कोट चलाने का निना लिया है, इसके लिए हाय कोट की ओर से एक नोटिस जारी किया गया था, इसे लेकर जाखन हाय कोट का एडोकेट एसोसेशन पूरी तरह ससंब नजर आ रहा है, बत में अधिकारिक रूप से मानसुन की समापती हो गई है इसके साथ ही ठंड ने भी दस्तक दे दी है राची समेट राजे के अन जीलो में दीन का तापमान, समाने और रात के तापमान में थोड़ी गिरावर देखने को मिलेगी वहीं राजे में लगभग सभी जीलों में रात में ओस गिरेंगे राजधानी राची में सुबह या देर रात हलके कोरा भी देखने को मिल सकता है जारखंड के 300 थाने में बनेगा महिला हेल्प डेस्क दुसकर मामले की जाज करेंगे एसपी जारखंड के डीजीपी एमबी राव ने कहा कि राजधे के 300 थाने में महिला हेल्प डेस्क बनेगा महिलाओ के सुरक्षा के लिए या निर्भाया फंड से बनाया जाएगा इसमें महिला सभी परकार की सिकायत दर्ज करा सकती है एमबी राव मंगलवार को पुलिस मुकहले में प्रेस कॉन्फिरेंस में बोल रहे थे उन्होंने कहा कि महिला या बच्ची से अपराथ होने पर जो पुलिस अधिकारी मामले को दबाने और समझाता करने की कोचिस करेंगे उन पर भी कानून समत करवाई होगी और उन पर प्रात्मी की दर्ज होगी सन्विदा कर्मियों की सेवा नियमिती करण में अभी धेरो अर्चने मुखमिंत्री हमन सुरेन ठेके और धैनिक बेतन पर काम कर रहे कर्मियों को नियमित करने को लेकर कई बार बयान दे चुके है और इनके लिए अलग से कमिटी के अगठन भी हो चुका है लेकिन अभी भी इसमें धेरो अर्चने है सबसे पहली बाधा है सरकार के पास सुचनाओ का भाव होना बिभीन बिभागों में नियमित तोर पर करेरत कर्मियों की संख्या को लेकर अभी तक कोई असपर्श तस्वीर सरकार के पास नहीं है सरकार की ओर से करमिक विभाग ने सभी विभागों के अपरमों के सचीव और प्रदान सचीव को पत्र लिखकर ऐसे करमियों के सुची तलब की जहा है लेकिन अभी तक कोई जनकारी नहीं मिल पाई है कुरोना के एक लाग से अधिक मामलो वाला उनस्वा राज हुआ जहारखन जहारखन कुरोना के एक लाग से अधिक मामलो वाला उनस्वा राज हो गया है देश के अठारा राजयों में जहारखन से अधिक कुरोना के मामले है रात की बातिया है कि इन में से लगबग 94 फिसद मरी स्वस्थ हो चुके हैं यहां कुरोना से होने वाली मोत की दर भी काफी कम है बता दे कि सब से अधिक मामला 10 लाग से अधिक महराश्टर का है लद्दाख में सहीद जवान का पार्थिव शरीर पहुंचा लद्दाख में भार्थिय सिमा पर सहीद हुए जवान अविसेख कुमार का पार्थिव शरीर मंगलवार की रात 8 बजे इंडिगो की फ्लाइट से राची एरपोर्ट पहुंचा यहां सहीद के पार्थिव शरीर को पुरे समान के साथ उतारा गया राची एरपोर्ट पर राजेपाल दोरोपती मुर्वो ने पहुंच का सहीद अविसेख कुमार के पार्थिव शरीर पर सरदास उमन अपित किया राजेपाल के साथ आने प्रसासनिक अधिकारी भी थे बतार दे कि सहीद अभिसेक कुमार राची के चान हो चोरया के रहने वाले थे वह लदाख में भारतिये सिमा पत्याना जारखन में 308 ने संक्रमीतों के पुष्टी हुई है जो बोकारों से 28 देवगर 18 धनबाज 17 दूमका 1 पूर्भी 43 गडवा 6 गिरीडी 2 गोड़ा 1 गुमला 9 जामतला 3 कोडारमा 4 लातेया 4 लोहर्दागा 3 पाकुर 21 पलामु 6 रामगार 8 राची 127 साहिव गंज 1 सराय के लादो सिम्डेगा 1 पच्मी सिम्हूं से 13 जारखन में कुल संक्रमीतों की संख्या 1,224 जबकि 93,884 लुक स्वास्थ हुए 876 की मिरिती हो गाई भारत में क 22,784 मिले हैं जबकि 58,888 लुक स्वास्थ हुए हैं जारखन में इस समय एक्टिव के 54,74 है जबकि भारत में एक्टिव के 6,10,242 है छट महापर्व के लिए 18 नौमबर से चलेंगे राची पतना और जयनगर एस्पेसल ट्रेन रेल्वे राची से पतना के लिए और राची से जयनगर जाने के लिए सिर्फ एक दीन ट्रेन चलाएगा या ट्रेन 18 नौमबर को राची से पतना के लिए रवना होगी वही 29 नौमबर को राची आएगी इस ट्रेन का नाम festival से चलेगी रिम्स में मरीज की मौत पर बवाल राजी के सबसे बड़े मेडिकल कॉलेज और अस्पताल रिम्स में आये दिन परिजनों और डक्टरों के बीच बवाल होता रहा है अक्सर परिजन इलाज में कोताई कारोप लगाते हैं तो जूनियर डक्टर मारपीट का ताया मामला भी इसी से जुड़ा है बता देख कि जनकारी के उसाल सोमवार की रात में एक महिला मरीज की मौत हो गई वह कौरनिक किडिनी डीजीज की मरीज थी जूनियर डक्टर का काना है कि उसका इलाज करीब एक सब्ताज चल रहा था महिला के मौत पर जब वह उसका डेथ सर्टिफिकेट बना रही थी तभी मिरीज तक के महिला और पूरुस परिजुनों ने उनके साथ मार पीट की और उनके कपड़े तक फाने की कोशिस की टाटा स्टील में दूसरे राजियों से आने पर 14 दिन का क्वारंटाइन समाव थे कोविन-19 को लेकर राज सरकार की और से नियमों में दी गई छुट के बाद टाटा स्टील ने भी सरकुलर जारी करते हुए अपने करमचारियों की नियमें बदलाव किये हैं इसको लेकर सनिवार को इंटरनल सरकुलर जारी कर इसकी जनकारी करमचारियों की दी गई पूर्व नियम के तहद दूसरे राजी से आने वाले करमचारियों को कोविन जाज के बाद 14 दिन क्वारेंटाइन अनिवार किया गया था या नियम 14 दिन क्वारेंटाइन को हटा लिया गया है पकड़े गयवानों को थाना में ज्यादा दिन न रखे पुलीस हाई कोट जाखन हाई कोट ने एक मामले में सुनवाई करते हुए आदेश दिया है कि पुलीस द्वारा पकड़े गयवानों को ज्यादा दिन तक थाने में नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसमें आम आदमी का पैसाल लगा होता है इसमें कई गाड़िया फाइनेंस की गई होती है ऐसे में ज्यादा दिन तक थाने में रखने की वज़ा से गाड़िया सर्थ जाती है और इससे ज्यादा राज सरकार का रायस्व का नुक्सान होता है हार सामने देख मांसिक संतुलन खो बैठे भाजपा नेता अलमगीर आलम कांग्रेस बिधायक दल के नेता एवं ग्रामिन विकास मंत्री अलमगीर आलम ने बेरमो बिधान सबा ओपचुनाओं को लेकर खेत को रहीम गंज एवं बारू गाओं का दवरा किया लोगों को संबोधन करते हुए उन्होंने कहा कि बाजपाक के लोग अपनी हार सुनेशी देख अपना मांसिक संतुलन खो बैठे हैं इसी का पहिनाम है कि केंद्र सरकार बिहार के लिए कुरोना का वैक्सिन मुप्त में देने की बात कर रही है बीत मंत्री से मिला मुलवासी सदान मोर्चा 36% आरक्षन की मांग मुलवासी सदान मोर्चा के प्रतिनीदी मंडल ने मंगलवार को बीत मंत्री रामेशवर उराव से उनके आवास परमुलकात की प्रतिनीदी मंडल का नेतिवत भोनेशवर अनूज कर रहे थे डाक्टर अनूज ने रमेशर उड़ाव से मोर्चा की ओर से पिछली जातियों को कम से कम 36 पर्थियत आरक्षन और सदान आयोग के गठन की मांग रखी है क्रिसी निती का बिरोध कर भागपा मवादी के नाम पोस्टर चिपकाया सराय केला जीला के आदितेपूर थाना छेतर अंत्रगत सपड़ा जानने वाले मोखे मार के पास इस्थित तिलकाचो के समीप से मंगलवार की सुबा नई क्रिसी निती के बिरोध में भागपा मवादी संगठन द्वारा पोस्टर साटे जाने का मामला सामने आया है ग्रामिनों द्वारा इसकी सुचना दिये जाने के बाद उक्त अस्थाल पर पहुंची आदितेपूर पोस्टर को फाल कर हटा दिया गया है आर्ट अफ लिविंग के सहयोग से जनजाती वर्गो के कल्यान के लिए दो सेंटर अफ एक्सिलेंस की सुरुआत जनजाती मामलोक के केंद्रिय मंत्री अर्जिन मुना ने मंगलवार को आर्ट अफ लिविंग के सहयोग से जनजाती वर्गो के कल्यान के लिए दो सेंटर अफ एक्सिलेंस की सुरुआत की है मोके पर आट अफ लिविंग के संसापक गुरुदेव सिरी सिरी रवी संकर भी उपस्तित थे धनबाद में उपलब्ध होगा वानों के लिए CNG इंधन धनबाद में नौवंबर के अंद तक वानों के लिए CNG इंधन उपलब्ध होगा इस समन्द में गेल गैस लिमिटेट के डीजी एम तपन पलाई ने बताया कि धनबाद बोकारो रोट के पुटकी में नौवंबर के अंद तक से एंजी बित्रन सुविदा शुरू हो जाएगी सरकारी नियमों का हवाला दे कर लोगों को लूट रहे बस संचालक राज सरकार ने नौवंबर पहले सब्ता तक अंतर राजिये बसों के परिचालन पर रोक लगा रखी है परिवान विभाग के और से जारी नियर्देश में असपश्ट हिदायत दी गई है कि कोई भी बस अंचालक राजिये से बाहर अपनी बसों नहीं चला सकते इसके बाद भी सरकार के आदेश को धाता बता कर रोज सैकडो बसे सिमाओ को लांग कर बिहार जा रहे हैं इसकी ख़बर न सरकार को है न परसासन को इन बसों में न सोसल डिस्टेसिंग के पारण किया जा रहा है नहीं आत्रियों को मास्क पानने की हिदायत दी जा रही है वहीं आउस्तन सारे 305 सरुपे की किराया की जगह यात्रियों से 113 सरुपे वसुले जा रहे हैं एसपी को खुद करनी होगी महिला अपराध की जाश डिजीपी राजे पुलिस मुख्याले ने अपराधिक मामलों में जीलों के एसपी से लेकर थानेदारों तक की भूमकाताय कर दी है राजे के परभारी डीजीपी एमबी राव ने इस समद में मंगलवार को आदेश जारी किया है आदेश के मुताबिक महिला वा बचियों की संदेहा असपद मौत के मामले में जीले के एसपी को घटना अस्तल पर जाकर खुद जाच करनी होगी डीजीपी एमबी राव ने मंगलवार को पत्रकारों को बताया कि एसपी ऐसे मामलों में ना केवल खुद घटना अस्तल पर जाएंगे बलकि इसके बाद केस का सूपरवीजन भी उन्हें ही करना होगा आराक्षन का फैसला सीगर लागू करे सरकार राजेस गुपता राश्ट्रीय OBC मोर्चा के परदेश अध्यक्ष राईस कुमार गुपता ने जर्खन सरकार से OBC समुदाय को 27% आराक्षन देने की घोस्तना को राजे में सिगर लागू करने की मांग की है उन्होंने कहा कि लंबे समय से चली आ रही मांग के बाद भी अभी तक OBC समुदाय को नयाय नहीं मिला है सरकार को और इस्थिर करने की साजिस में भाजपा रामेश्वर उराव ध्यारकन कंग्रेस के परदेश अध्यक सहबित वखाद पूर्ती मंतरी डाक्टर रमेश्वर उराव ने कहा कि बेरमो वदूमका उप्चुनाओ के परिणाम से सरकार की सेहत पर कोई असर पढ़ने नहीं जा रहा है भाजपा सरकार को अईस्थिर करने की कोशिस कर रही है लेकिन उसका मनसुबा कभी कम्याब नहीं होगा भाजपा बहुमत के अनादर की बात को पार्टी की घोसना के पत्र में ही सामिलित कर ले और कहदे की चुनाव में बहुमत भले ही किसी को मिले सरकार भाजपा की बनेगी मुख्यमंत्री हमान सुरेन का बियान दुर्भागेपूर्ण मेयर राची नगर निगम की मेर आसाल लाकळा ने मुख्यमंत्री हमान सुरेन के उस बियान को दुर्भागेपूर्ण बताया है जिसमें उन्होंने कहा है कि कुरोना के कारण राजपार में दुसकर में से समंधित मामल में बिरिधी हुई है राज की महिलाओ के प्रती उनकी सोच अची नहीं है वे राज के मुख्या है लकडा ने मंगलवार को कहा कि महिलाओ के सुरक्षा मा बेटी की ज़त वा समान करना उनका नहतिक करता भी है जिस राज में पूलिस पता अधिकारी महिलाओ को तमाचा मार रहे हैं उनसे सुरक्षा की उमीद कैसे की जा सकती है धन्यवाद